तो दोस्तों MAKS 2021 एग्जीबिशन खाली Russia के नया जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों का ही प्रदर्शनी नहीं बना, बल्कि इस बार इस एग्जीबिशन में हेलीकॉप्टरों को भी प्रमुख भूमिका दिया गया। एग्जीबिशन में एयरक्राफ्टों के जैसे हेलीकॉप्टरों को भी आकर्षण के रूप में रखा गया था। पर दोस्तों, इस एग्जीबिशन में अगर हेलीकॉप्टरों को देखा जाए तो भारत के लिए सबसे आकर्षणीय बात हाई ऑल्टीट्यूड में ऑपरेशन के काबिलियत वाला K A two two six two helicopter था। रिपोर्टों के मुताबिक MAKS 2021 एग्जीबिशन में Ka-226T Alpinist नामक हाई altitude हेलीकॉप्टरों का भी प्रदर्शन किया जा रहा है। तो दोस्तों, Russia की तरफ से Ka-226 helicopter के बेस पे एक नया हाई altitude operation के helicopter का निर्माण किया गया है, जिसका नाम Ka-226T Alpinist रखा गया है। और रिपोर्टों के मुताबिक इन high altitude flight capable हेलीकॉप्टरों को जल्द ही Russia की तरफ से टेस्ट भी किया जाना शुरू किया जाएगा। इन अपग्रेडेड वर्जन हेलीकॉप्टरों में पहले के helicopter के तुलना में स्पीड को भी बढ़ाया गया है, जबकि इसके empty weight को भी घटाया गया है। इसके अलावा helicopter के रेंज को भी बढ़ाने के साथ साथ हाई altitude में जाने के कैपेसिटी को बढ़ा के साढ़े छह हजार मीटर मतलब 6.5 किलोमीटर तक किया गया है। और दोस्तों, इतने हाई altitude तक ऑपरेट करने के क्षमता को बढ़ाने के साथ साथ Russia की तरफ से यह भी बताया जा रहा है कि इसमें क्रू के सुविधा के लिए oxygen इक्विपमेंटों को भी जोड़ा जाएगा, ताकि इतने altitude में जाने के बाद क्रू को या फिर पैसेंजर को कम oxygen के वजह से किसी तरीके का कोई भी परेशानी झेलना ना पड़े। जबकि इसके अलावा इसमें air conditioning system और हीटिंग सिस्टमों को भी लगाया जाएगा, ताकि हाई altitude में कम से कम टेम्परेचर में भी पैसेंजर्स और क्रू को कोई परेशानी ना हो। जबकि अगर इसे रेगिस्तान जैसे एरिया में इस्तेमाल किया जाए तो इसके एयर कंडीशनर के वजह से क्रू और पैसेंजर को कंफर्टनेस का महसूस होगा। Rostec की तरफ से यह भी जानकारी दिया जा रहा है कि इन हेलीकॉप्टरों के पैसेंजर सर्टिफिकेशन के लिए भी जल्द ही अनुमति शायद कंपनी को मिल जाए। दोस्तों, इन हेलीकॉप्टरों को ऐसे बनाया जा रहा है कि ये जल्द से जल्द हाई altitude तक पहुंच सके, मतलब एयरक्राफ्ट जल्द से जल्द हाइट को गेन कर सके। जबकि दूसरी तरफ ऊंचे एरिया में बने हुए एयर बेसेस, एयर स्ट्रिप्स और लैंडिंग स्ट्रिप से इन हेलीकॉप्टरों को ऑपरेट करने का क्षमता के साथ जोड़ा जाएगा, ताकि ये हाई altitude में बने हुए एरिया से भी ऑपरेट कर सके। जबकि कंपनी का ये भी कहना है कि ये खाली पहाड़ी एरिया में और हाई altitude में ऑपरेट करने वाले helicopter नहीं होगा, बल्कि इसका क्षमता समुद्री सतह में भी समान रहेगा और पानी के लेवल में ये helicopter बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल हो सकेगा। कंपनी का दावा ये भी है कि ka-226T हेलीकॉप्टरों के बेस पे जो अपग्रेडेड वर्जन बनाया जा रहा है, ये समुद्र के अंदर तैरने वाले जहाजों के ऊपर बना हुआ हेलीपैड के ऊपर भी आसानी से लैंडिंग कर सकेगा और इसे ऐसे बनाया जा रहा है कि ये कम से कम एरिया वाले हेलीपैड में भी लैंड कर सके, ताकि इसका इस्तेमाल वायुसेना और थल सेना के अलावा नौसेना भी कर सके।
हेलीकॉप्टरों के एरोडायनामिसिटी और इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट के साथ साथ एवियोनिक्स में भी तब्दीली किया गया है और रशियन कंपनी के मुताबिक इसकी एरोडायनामिसिटी को इम्प्रूव करने के लिए और इसे लाइट वेट बनाने के लिए इसमें स्पेशल मटेरियल का इस्तेमाल किया गया है, जबकि इसमें आधुनिक कंट्रोल सिस्टम और इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम का भी इस्तेमाल किया गया है। सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए helicopter में शॉक रेजिस्टेंस और एक्सीडेंट रेजिस्टेंस फ्यूल सिस्टम का भी इस्तेमाल किया जा रहा है ताकि पैसेंजर्स और क्रू के सेफ्टी को सबसे अधिक रखा जा सके, जबकि साथ ही साथ फ्यूल टैंक के आकार को भी बड़ा किया गया है ताकि ये ज्यादा फ्यूल कैरी कर सके, ताकि लंबे दूरी तक उड़ान भरने में हेलीकॉप्टरों को आसानी मिले। दोस्तों, कुल मिला के ये helicopter भारत के लिए इसीलिए भी आकर्षण का केंद्र बिंदु है क्योंकि भारत अपने लाइट वेट हेलीकॉप्टरों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए और चेतक और चीता जैसे हेलीकॉप्टरों के रिप्लेसमेंट के लिए के टू टू सिक्सटी हेलीकॉप्टरों को खरीदने को लेकर Russia के साथ बातचीत कर रहा है, जबकि पिछले कुछ सालों से ये बातचीत एक तरफ जहां पे पेंडिंग था तो वहीं पे हाल ही में सुनने को ये भी आया कि जल्द ही इसे क्लियर करते हुए दोनों देश डील को संपूर्ण कर सकता है। और दोस्तों, हेलीकॉप्टरों के महत्व को देखते हुए रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन के सामने भी कई तरीके के नए helicopter और ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों का प्रदर्शन किया गया। Russian helicopter के सीईओ आंद्रे ब्रेगन्स्की की तरफ से प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन के सामने एक नया जनरेशन के एनसैट सीरीज के लाइट helicopter को प्रदर्शित किया गया, जिसे एनसैट एम भी कहा जा रहा है, जबकि उनके द्वारा प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन को नया जनरेशन के K A sixty two medium multipurpose helicopter और K A thirty two A eleven M heavy helicopter के बारे में भी जानकारी दिया गया। बोगेंस्की की तरफ से प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन को वी आर टी थ्री हंड्रेड जैसे multipurpose autonomous unmanned aerial vehicle के बारे में भी जानकारी दिया गया, जबकि इसके अलावा प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन के द्वारा इस एग्जीबिशन के दरमियान रशियन फोर्सेस के ऑफशोर ऑपरेशन के लिए बनाए जाने वाले specialised M I one seventy one A three helicopter के भी जानकारी हासिल किया गया। दोस्तों, इसके अलावा एयरकुर कॉर्पोरेशन के रीजनल डिप्यूटी सीईओ येवगेनी एंद्रातनिकोव के तरफ से प्रेसिडेंट के सामने कई अन्य रशियन महत्वपूर्ण एयरक्राफ्टों को प्रदर्शनी किया गया, जिनमें सुखोई सुपरजेट 100 जैसे प्लेन के अलावा T U two zero four one hundred V medium range two engine passenger plane और Y A K forty L L जैसे फ्लाइंग लेबोरेटरी एयरक्राफ्ट का भी प्रदर्शनी किया गया, जो बेसिकली हाइब्रिड इंजनों से लैस है। इसके अलावा प्रेसिडेंट के सामने बाइकल नामक एक लाइट ट्रांसपोर्ट कार्गो एयरक्राफ्ट की जानकारी भी रखा गया। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।